नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विजुअल बेसिक डॉट नेट के अंतर्गत जो Form Control होता है और उसके बाद जो अन्य कंट्रोल होते हैं, एक एक करके हम सारे कंट्रोल्स के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं विजुअल स्टूडियो डॉट नेट। इसके पहले की जितनी भी क्लासेस है, उम्मीद है उसको आपने देख लिया होगा और जो भी चीज़ें मैंने बताया उनको आपने सीख लिया होगा। उसके बाद जो है सारी चीज़ें आपको कंटिन्यू रखना है। देखिए यहाँ पे आपको स्टार्ट बटन में जाना है। स्टार्ट बटन में जाने के बाद आपको लिखना है विजुअल स्टूडियो। अब आपके पास कौन सा वर्जन है, मैंने बताया था 2022 इंस्टॉल करना, तो उसको आपने कर लिया होगा। नहीं है तो पुराने वर्जन में भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आप आ, अपने सिस्टम में विजुअल स्टूडियो 2022 इंस्टॉल कर सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो आप पुराने वर्जन में भी इसमें जो है प्रैक्टिस कर सकते हो। चलिए इसको हम क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद हमारे सामने ये है जो है इंस्टार्ट हो जाता है। इंस्टार्ट होने से पहले देखिए आपके सामने यहाँ कुछ रिसेंट प्रोजेक्ट दिखते हैं, यानी कि जिसमें हमने काम कर चुके हैं। चाहे तो हम इन्हीं को ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली, नहीं तो यहाँ देखिए आपको गेट स्टार्टेड के अंतर्गत कुछ टेम्पलेट नज़र आ रही है, जैसे कि ओपन कर सकते हैं आप, ठीक है, प्रोजेक्ट है, फोल्डर है, या फिर कोई नया प्रोजेक्ट बना सकते हैं। तो नया प्रोजेक्ट फिर से बना लेते हैं, क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट। आपके सामने रिसेंट टेम्पलेट जो हमने उपयोग करे हैं वो आ गई है। देखिए हम ज़्यादातर उपयोग करते हैं विंडोज़ फॉर्म एप्लीकेशन, जो कि डॉट नेट फ्रेमवर्क का है। आप चाहे तो यहाँ से भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया था लैंग्वेज आपको विजुअल बेसिक सेलेक्ट करना है। दूसरा आपको विंडोज़ यानी कि किस प्लेटफॉर्म के लिए बनाना है। तीसरा आपको यहाँ पे रखना है उसका प्रकार कि आपको वेब बनाना है या डेस्कटॉप बनाना है। तो यहाँ हमने रख दी है डेस्कटॉप। और नीचे आपको देखना है, देखिए आपको टेम्पलेट नज़र आएगी, थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल जब करोगे तो आपको देखिए यहीं कहीं मिलेगा Windows form app dot net framework. इसको आपको क्लिक करना है और नेक्स्ट बटन पर यहाँ पे क्लिक करना है। फिर आएगा प्रोजेक्ट का नाम, प्रोजेक्ट का नाम आप दे दीजिए, जैसे हमने माय प्रोजेक्ट इस प्रकार से वन, और यहाँ पे हमने देखिए लोकेशन दे दी। लोकेशन चाहे तो आप ये तीन डॉट वाली जो बटन है इससे चेंज कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप जो डॉट नेट फ्रेमवर्क है, सॉल्यूशन नेम ये देख सकते हैं, चाहे तो चेंज कर सकते हैं। इसके बाद देखिए क्रिएट कर दीजिए। क्रिएट करोगे तो जो भी सेटअप हमने किए हैं, टेम्पलेट सेलेक्ट किए हैं, उसके बाद प्रोजेक्ट का नाम है, लोकेशन है, सारी चीज़ों के साथ आपके सामने एक प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाता है। और प्रोजेक्ट जब बनता है तो सबसे पहले जो दिखता है हमको वो दिखता है Form Control. ये दिख रहा है आपको? Form Control एक प्रकार का मेन कंट्रोल होता है, जहाँ पे आप जो है कोई भी चीज़ों को लाकर डिज़ाइन करते हो, यानी कि मेन डिज़ाइनर विंडो किसे बोलेंगे हम, Form Control को, ठीक है।
तो Form Control के अंतर्गत हम जो भी चीज़ें लाते हैं वो कहलाती हैं यहाँ कंट्रोल्स, और कंट्रोल्स जहाँ रहते हैं वो होता है टूल बॉक्स। मैंने नया प्रोजेक्ट बनाना, ओपन करना, सेव करना, क्लोज करना और रन करना। साथ ही विंडोज़ फॉर्म कैसे ऐड करते हैं वो भी सारी चीज़ें आपको बता चुका हूँ वर्किंग विद प्रोजेक्ट के साथ में, तो आप उसको जाकर देख सकते हैं। और यहाँ पे जो चीज़ें हमने देखे हैं, देखिए यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो है सॉल्यूशन एक्सप्लोरर वगैरह ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे देख चुके हैं। तो हम सीधे अब यहाँ जो है उपयोग करना देखेंगे, जो भी चीज़ें हम देखेंगे यहाँ पे उपयोग करना देखेंगे। तो सबसे पहले हम जो है ये जो सॉल्यूशन मतलब जो फॉर्म विंडो दिख रही है, फॉर्म विंडो में करते क्या ये चीज़ आपको पता चल गई। जो भी चीज़ें मेन मतलब जो भी चीज़ें डिज़ाइन करना है वो कहाँ आती है, फॉर्म में, यानी कि मेन डिज़ाइनर विंडो क्या हो गई आपकी फॉर्म। तो फॉर्म में हम एक एक चीज़ें डिज़ाइन करते हैं, फिर उसके बाद उनका मतलब हम समझेंगे। तो देखिए जब फॉर्म हम लाते हैं, कोई भी कंट्रोल लाते हैं, तो इसकी कुछ विशेषताएं होती है, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, गुण बोल सकते हैं। तो वो प्रॉपर्टी जहाँ से होती है वो होती है प्रॉपर्टीज़ विंडो। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे देखिए ये जो हो गई आपकी प्रॉपर्टीज़ विंडो हो गई, यहाँ देख सकते हैं। तो जिस फॉर्म पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा क्या, ये जो देखने को मिलेगा आपको प्रॉपर्टीज़, और प्रॉपर्टीज़ में कंट्रोल का नाम आ रहा है फॉर्म वन। फॉर्म वन एक नेम स्पेस के अंतर्गत रखी होती है। नेम स्पेस मैंने पढ़ा दिया आपको, नेम स्पेस एक प्रकार का प्री डिफाइंड क्लासेस होती है। तो system dot windows dot forms dot form इसके अंतर्गत ये जो है आ, इसकी डेफिनेशन है, यानी कि इस फॉर्म की डेफिनेशन कहाँ पे है, इस नेम स्पेस के अंतर्गत। नेम स्पेस और हम आगे जानेंगे, डेटाबेस से रिलेटेड भी देखेंगे। अब ये जो फॉर्म है, फॉर्म के अंतर्गत हम देखेंगे प्रॉपर्टीज़ में देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा प्रॉपर्टीज़ कैटेगरी वाइज देखने को मिलेगी, प्रॉपर्टीज़ अल्फ़ाबेट अल्फ़ाबेट ऑर्डर में देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद देखिए प्रॉपर्टी और इवेंट, इवेंट भी देख सकते हैं जो भी अल्फ़ाबेट ऑर्डर में और कैटेगरी वाइज। तो अभी हम बात कर रहे हैं प्रॉपर्टीज़ की, ठीक है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे इवेंट्स की और मेथड्स की भी, कॉमन प्रॉपर्टी, कॉमन इवेंट और कॉमन मेथड्स, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। तो अभी देखिए अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग हमने कर लिए, ऐसा कि मतलब जो है ए से लेकर जेड के फॉर्म में। तो यहाँ कुछ प्रॉपर्टी होती है जैसे नेम, नेम प्रॉपर्टी इस नए जो फॉर्म है उसकी आइडेंटिटी को दर्शाता है। आइडेंटिटी मतलब इसकी पहचान कैसे, जैसे आप सॉल्यूशन एक्सप्लोरर में भी देखेंगे तो इसकी पहचान क्या है, फॉर्म वन डॉट बी बी। तो ऐसे भी यहाँ भी जाओगे तो इसका नाम लिखेगा फॉर्म वन। अब ये फॉर्म वन कैसे चेंज होगा, फॉर्म वन को चेंज करना है तो नया फॉर्म जब ऐड करते हैं तभी आपको चेंज करना होगा, यहाँ से चेंज करोगे तो एरर आ जाएगी। तो इसलिए ध्यान रहे, क्योंकि फॉर्म जो है एक प्रकार से क्लास से डिराइव्ड हुआ है और अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप नया फॉर्म लेते समय ही इसको चेंज कर सकते हैं। फिर उसके बाद देखिए एक्सेप्ट बटन, जब हम बटन लेंगे तब यहाँ उपयोग कर लेंगे, अभी टेंशन नहीं लेना इसकी। उसके बाद देखिए आपको फॉर्म का बैक कलर दिख रहा है, तो आप यहाँ से फॉर्म का बैकग्राउंड कलर तीन, कस्टम, वेब और सिस्टम, तीन प्रकार से चेंज कर सकते हैं। तो कस्टम में जाओगे लाइट येलो कर सकते हैं, या फिर चाहे तो आप लाइट ग्रीन कर सकते हैं, लाइट इस प्रकार से सियान कर सकते हैं, देखिए ब्लू कर सकते हैं, इस प्रकार से देखिए सियान। तो ऐसा कोई भी कलर आप चाहते हो ये आप जो है यहाँ पर कर सकते हैं, किसमें, फॉर्म में। ये हो गया बैक कलर।
ऐसे बैकग्राउंड इमेज और background image layout. Background image का मतलब होता है इस फॉर्म के बैकग्राउंड में आप कुछ इमेज लाना चाहते हैं तो उसके लिए होती है बैकग्राउंड इमेज। चलिए यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तीन डॉट पर। तीन डॉट पर जैसे क्लिक करें सेलेक्ट रिसोर्स, इस प्रकार का एक डायलॉग बॉक्स आया जिसमें आ रहा है लोकल रिसोर्स और एक आ रहा है प्रोजेक्ट रिसोर्स। लोकल का मतलब होता है आपके कंप्यूटर में रखी गई फाइल को सीधे वो यहाँ पे लाकर छोड़ देगा फॉर्म में। और यहाँ प्रोजेक्ट रिसोर्स का मतलब होता है, प्रोजेक्ट रिसोर्स का मतलब लोकल कंप्यूटर से प्रोजेक्ट रिसोर्स में लाएगा पहले और फिर फॉर्म में लाकर छोड़ेगा। तो इससे क्या होगा, इससे फ़ायदा होगा कि जहाँ भी आप प्रोजेक्ट कॉपी करते हैं तो उसके साथ में ये जो सारा रिसोर्स है वो चला जाएगा। पर लोकल कंप्यूटर में अगर रखते हो और वहीं की वहीं की लाकर आप छोड़ते हो तो उससे दिक्कत होगी कि जब प्रोजेक्ट आप कॉपी कर लिए हो और रिसोर्स तो आपका गया ही नहीं, तो इससे क्या होगा, ये जो अपने बैकग्राउंड इमेज लाए थे वो डिस्प्ले नहीं होगी। तो ज़्यादातर कोशिश करें प्रोजेक्ट रिसोर्स ही आप जो है ऑप्शन सेलेक्ट रखें और यहाँ से आपको करना है इंपोर्ट। जैसे आप इंपोर्ट करें तो आपको देखने मिलेगा यहाँ पे देखिए डेस्कटॉप में कोई बैकग्राउंड है क्या, नहीं है। डाउनलोड में, डाउनलोड में हम जो है कोई भी इस, इस प्रकार से देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिल रही है। तो हम कोई नॉर्मल सा बैकग्राउंड लेके आते हैं जिसमें कि हम फॉर्म डिज़ाइन कर सकें। चलिए ये जो है हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये हमारे पास में बैकग्राउंड आ गया, थोड़ी बड़ी पिक्चर है तो उसको सेट कैसे करते हैं वो भी देखेंगे। ओके कर दिए, ओके कर दिए। देखिए बैकग्राउंड इमेज तो आ गई है पर जो इमेज है पूरी नहीं आई है। तो इसके लिए करेंगे क्या, इसके लिए कुछ नहीं करना है। बैकग्राउंड इमेज के जस्ट नीचे दिया है बैकग्राउंड इमेज लेआउट दिया है। इसके सामने जो है मैंने बताया था यहाँ प्रॉपर्टी का नाम होता है और प्रॉपर्टी की वैल्यू होती है। वैल्यू में बहुत सारी चीज़ें हैं। नन है, नन का मतलब होता है कुछ नहीं। टाइल का मतलब छोटे छोटे टाइटल्स में जो है छोटे छोटे जो आइकॉन फॉर्म में यहाँ दिख जाती है अगर छोटी इमेज है तो। सेंटर का मतलब जितनी भी बड़ी इमेज है वो सेंटर में दिखेगी। स्ट्रेच का मतलब फिक्स और जूम का मतलब लगभग लगभग उसी के जैसा होता है सेंटर। अब यहाँ करते हैं हम स्ट्रेच। तो स्ट्रेच का मतलब हो गया देखिए जो भी चीज़ें यहाँ पे हमने लेकर आए हैं वो कंप्लीट रूप से फॉर्म के अकॉर्डिंग यहाँ पे हो गई है। अब मान लीजिए हम फॉर्म का साइज़ बढ़ाते हैं तो फॉर्म का साइज़ बढ़ाने में देखिए पिक्चर का साइज़ खुद ब खुद बढ़ रहा है। अब फॉर्म का साइज़ हम छोटा करते हैं तो पिक्चर का साइज़ भी छोटा हो रहा है। तो ये हुआ कैसे? ये हुआ है बैकग्राउंड इमेज लेआउट में स्ट्रेच से हो गया। उसके बाद आप देखिए यहाँ कैंसिल बटन, जैसे एक्सेप्ट बटन सेलेक्ट करते थे वैसे कैंसिल बटन सेलेक्ट कर सकते हैं। जब बटन में काम करेंगे तो वो मैं और बताऊंगा। उसके बाद है कंट्रोल बॉक्स। कंट्रोल बॉक्स का मतलब ये देखिए मिनिमाइज, मैक्सिमाइज और जो क्लोज दिया है इसको हटाना नहीं हटाना वो आपके ऊपर है। जैसे मान लो मैं फॉल्स कर देता हूँ तो यहाँ से कंट्रोल बॉक्स हट चुका है। उसके बाद हम इसको ट्रू कर देते हैं, रहना ज़रूरी है तो इसको ट्रू रहने दो। उसके बाद आप देख सकते हैं इनेबल।
इनेबल का मतलब होता है रन टाइम पे ये काम करेगा कि नहीं करेगा। जैसे मान लो हम अगर यहाँ पर रन करते हैं, रन कर देते हैं, फॉर्म रन भी हो जाता है, पर फॉर्म में क्लिक करते हैं कुछ होता है तो सारी चीज़ें जो होती है वो इनेबल कहलाती है, यानी कि काम करने योग्य है। जैसे देखिए, ये देखिए अभी काम कर रहा है, ठीक है, पर हम चाहते हैं कि ये डिसेबल रहे, तो इसके लिए हम यहाँ इनेबल को क्या कर देंगे, फॉल्स कर देंगे। तो आप करके देख लीजिए इसको, आगे हम और बात करेंगे। फॉन्ट, फॉन्ट का मतलब इसके अंदर जो भी हम काम करेंगे उसकी फॉन्ट फॉर्मेटिंग कैसी रहेगी वो हम चेंज कर सकते हैं यहाँ से। ये डायलॉग बॉक्स आपने बहुत बार देखा होगा नोटपैड में। फिर फॉन्ट का कलर, मान लो चलिए हम यहाँ एक लेबल ले लेते हैं। लेबल तो आपको पता है, लेबल क्या था, लेबल कोई कंट्रोल को आइडेंटिफाई करता है, तो हम लिख देते हैं this is a form designer, इस प्रकार से हम जो है लिख देते हैं। और देखिए आपके जो फॉन्ट है वो छोटे-छोटे दिख रहा है लेबल के, तो हम फॉर्म को सेलेक्ट करते हैं सीधे और कहाँ जाते हैं, फॉन्ट में। कहाँ जाते हैं, फॉन्ट में। ये फॉन्ट में चलेगा। फॉन्ट में जाने के बाद आप इसको बोल्ड कर दो और थोड़ा सा फॉन्ट बड़े कर दो। तो देखिए फॉन्ट बड़े करे हैं तो ऑटोमेटिक फॉर्म का साइज़ खुद ब खुद बड़ा हो गया है, हो गया कि नहीं हो गया। तो इस ये होता है मतलब क्या आपका फॉन्ट। आप थोड़ा सा इसको और छोटा कर दो और इसको जो है बीचों बीच में ले आते हैं। बैकग्राउंड कलर आ रहा है किसमें, आपका फॉर्म का, ठीक है, इस लेबल के पीछे, और फॉन्ट आ रहा है। अब आप चाहते हो कि इसका फॉर का कलर यानी कि फॉन्ट का कलर, फॉन्ट का कलर चेंज करना था, फॉन्ट का कलर भी बदल सकते हैं। देखिए बदल गए। तो Form Control के अंतर्गत जितने भी कंट्रोल रहेंगे वो सारी चीज़ों के बैकग्राउंड कलर, सारी चीज़ों का फॉन्ट कलर अगर बदलना है, सारी चीज़ों की फॉन्ट फॉर्मेटिंग बदलना है, तो आप फॉन्ट और फॉर कलर से बदल सकते हैं, ठीक है। बीजी कलर से भी उसका हमने चेंज कर लिए थे। उसके बाद है इमेज वगैरह, ये हमारे यहाँ पे अभी काम की नहीं है। साइज़ वगैरह इसका होता है कि फॉन्ट जो फॉर्म का साइज़ है वो कितना रख रहा है, आप ये देखिए, ठीक है, छोटा बड़ा आप कर सकते हैं। साथ ही आप देखिए यहाँ पे टेक्स्ट, टेक्स्ट का मतलब होता है देखिए ऊपर टॉप में लिखा फॉर्म वन, ये फॉर्म वन को आप चेंज करना चाहते तो आप लिख दो दिस इज़ फॉर्म, इस प्रकार से। तो देखिए हेडिंग में देखेंगे आप दिस इज़ फॉर्म. तो टेक्स्ट, टेक्स्ट का मतलब होता है जो लेबल सामने दिख रहा है पहचान के लिए, उसको हम बोलते हैं टेक्स्ट। उसके बाद आपको नीचे और कुछ दिखेगी जैसे विंडो स्टेट। विंडो स्टेट का मतलब होता है जब रन करेंगे तो बड़ा होकर दिखेगा, यानी मैक्सिमाइज दिखेगा, मिनिमाइज दिखेगा या नॉर्मल दिखेगा। तो ये चीज़ होती है। जैसे मान लो मैक्सिमाइज कर देते तो पूरी स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा। तो ये कुछ इसकी प्रॉपर्टीज़ हो गई, ठीक है, किसकी, फॉर्म की। इसके बाद और चीज़ हम जानेंगे। अब हम देख लेते हैं लेबल के बारे में, ठीक है, लेबल के बारे में देख लेते हैं और फिर देख लेते हैं एक बटन के बारे में। तो यहाँ देखिए आपको आ, लेबल तो देखिए आए, देखिए लेबल का काम होता है कोई भी चीज़ को डिस्प्ले कराना। मतलब जैसे मान लो हमने कोई टेक्स्ट बॉक्स ली है, टेक्स्ट बॉक्स के बारे में बाद में पढ़ेंगे, हालांकि अभी लेकर दिखा देता हूँ। ये देखिए हमने टेक्स्ट बॉक्स लिए और टेक्स्ट बॉक्स में क्या इनपुट करना है इसके सामने दर्शाने के लिए हम लेते हैं लेबल। तो पहले हम इसकी बैकग्राउंड को हटा देते हैं। बैकग्राउंड को हटाने के लिए क्या करना है, ये बैकग्राउंड इमेज में ही जाना है और आपको यहाँ पे जाकर नन करना है। देखिए नन लिखा हो गया, देखिए ये देखिए नन लिखा है तो ऑटोमेटिक वो जो है गायब हो गया। लेबल ले आते एक एक लेबल ले आते हैं। देखिए इस टेक्स्ट बॉक्स में क्या इनपुट करना है, इसको कौन इंडिकेट करेगा, ये लेबल। तो इस लेबल में हम क्या लिख देंगे, इस लेबल में हम लिख देते हैं आ, ऐसा मान लीजिए नेम इनपुट करना है, और एक और टेक्स्ट बॉक्स ले लेते हैं। ठीक है, टेक्स्ट बॉक्स के बारे में विस्तार से अभी बताऊंगा मैं, अभी आपको कुछ नहीं करना है, सीधे आपको डिज़ाइन करना है। ठीक है, इस लेबल का नाम रख दीजिए क्या, आ, एज रख दीजिए। ठीक है, और एक ले लीजिए बटन। बटन का काम होता है कमांड, यानी कि जो काम हम करवाना चाहते हैं वो काम बटन करती है। ठीक है, फॉर्म को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। इन सबको एक साथ सेलेक्ट करके भी हम ऐसा कर सकते हैं एडजस्ट। अब इस बटन का भी टेक्स्ट लिख रहा है बटन वन, तो बटन वन को भी हम चेंज कर सकते हैं, ओके। ठीक है, इस प्रकार से। और यहाँ पे इसमें हम कोडिंग कर सकते हैं। ठीक, तो देखिए लेबल, लेबल क्या होता है, कोई भी कंट्रोल को आइडेंटिफाई करता है। लेबल की भी कुछ प्रॉपर्टी होती है, वही नेम आइडेंटिफाई करता है, इसका बैकग्राउंड कलर होता है, बॉर्डर स्टाइल होती है, साथ ही आपका फॉन्ट, फॉर कलर, साइज़ होता है, साइज़ के बाद टेक्स्ट होता है, टेक्स्ट अलाइन होता है, टेक्स्ट का अलाइन कैसा होना चाहिए। तो कुछ लगभग लगभग वैसी ही प्रॉपर्टी होती है जो फॉर्म की होती है और वैसे ही काम करती है। ठीक है, बस कंडीशन है कि वो फॉर्म के लिए काम करती है, फॉर्म की प्रॉपर्टी, और इसकी प्रॉपर्टी काम करती है लेबल के लिए। ठीक है, ऐसे बटन की प्रॉपर्टी भी होती है। बटन की प्रॉपर्टी भी आप देख लीजिए, नेम होती है आइडेंटिफाई करने के लिए, बैक कलर होती है, इसमें बैकग्राउंड इमेज भी ला सकते हैं हम। साथ ही इसमें देखिए आपको देखने मिलेगी इनेबल, इनेबल डिसेबल भी होता है, फॉन्ट होता है, फॉर कलर होता है। ठीक है, उसके बाद होती है देखिए लॉक भी होता है, इसमें साइज़ होता है, टेक्स्ट होता है, टेक्स्ट अलाइन होता है, ये सारी चीज़ें विजिबल इनविजिबल सारी चीज़ें होती है यहाँ पे। तो ये लगभग लगभग वैसी ही प्रॉपर्टी होती है। तो यहाँ फॉर्म का मतलब होता है एक कंटेनर जहाँ पे डिज़ाइन किया जाता है। ठीक है, मेन कंट्रोल एरिया जहाँ पे डिज़ाइन किया जाता है। दूसरा लेबल किसी कंट्रोल को आइडेंटिफाई करता है। ठीक है, इसकी भी वैसे ही प्रॉपर्टी होती है लगभग लगभग। बटन, काम जो भी किया जाना है वो काम किस में करते हैं, इस बटन में। कैसे करते हैं, डबल क्लिक करके। डबल क्लिक करेंगे तो आपका कोडिंग विंडो डिस्प्ले हो जाएगी, इसमें हम कोडिंग करेंगे और कोडिंग जो भी करेंगे वो वहाँ पे काम करेगा। जैसे मान लो मैं उदाहरण के रूप में यहाँ लिख देता हूँ, एक मैसेज बॉक्स डिस्प्ले कर लेते हैं, मैसेज बॉक्स डॉट शो, ये एक प्रकार की मेथड है शो। ठीक है, हेलो एस एस डब्ल्यू। ठीक है, और जैसे हम इसको रन करते हैं, अच्छा वापस डिज़ाइन विंडो में जाना, कहीं भी राइट क्लिक करो और देखो सबसे ऊपर आ रहा है व्यू डिज़ाइनर, या फिर शिफ्ट के साथ एफ सेवन। जैसे हमने क्लिक करी डिज़ाइन में आ गए और रन कर दो। रन करने के लिए इस कीबोर्ड से एफ फाइव भी दबाते हैं हम फंक्शन की, तो वैसा आप कर सकते हैं जैसी आपकी इच्छा। ये देखिए यहाँ पे जो भी हम डालेंगे, जैसे मान लीजिए हमने उसके बाद ओके करें तो देखिए ये देखिए मैसेज आ रहा है। मैसेज में हमने मैसेज टाइप कर दिए, हम इसके अकॉर्डिंग टाइप करेंगे कुछ समय बाद जब हम काम करेंगे, ठीक है। तो ये बेसिक रूप से अभी मैंने आपको फॉर्म के बारे में बताया, लेबल के बारे में बताया और आपको बताया मैंने टेक्स्ट बॉक्स। टेक्स्ट बॉक्स के बारे में और विस्तार से जानेंगे, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है एक्स्ट्रा, ठीक है, मल्टी लाइन वगैरह बहुत सारी चीज़ें। ऐसे ही धीरे धीरे करके एक कंट्रोल और सारी चीज़ें हम प्रोजेक्ट में काम करना देखेंगे। इसके बाद हम जो है अभी जानेंगे वेरिएबल और डाटा टाइप के बारे में। उसके बाद हम जो है बाकी कंट्रोल्स के बारे में जानेंगे, जैसे कि कंट्रोल्स को जानेंगे, साथ ही साथ हम जो है कुछ कंडीशनल फॉर्म, कंडीशनल जो स्टेटमेंट होता है उनके बारे में भी बात करेंगे, जैसे इफ़ है, if else है, फॉर लूप है, इनके बारे में, स्विच है, सेलेक्ट बोलते हैं जिसे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हम यहाँ पर जानेंगे। ये जितनी भी चीज़ें मैंने बताया आप अच्छे से इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। अगर कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। उसका सॉल्यूशन मैं आगे आने वाली जो भी क्लासेस है उसमें दे दूंगा। तो इसी प्रकार आप जो है कंटिन्यू बने रहिए। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करते जाएँ, ठीक है।